प्यारे बच्चों, आज हम क्लास सिक्स बसंत भाग एक में संकलित कहानी नादान दोस्त का अध्ययन करने वाले हैं। बच्चों, इस कहानी के लेखक हैं munshi premchand जी। कहानी को पढ़ने से पहले हमें इसके लेखक के बारे में कुछ जानना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। तो नादान दोस्त लिखी है munshi premchand जी ने। इनका जन्म 1880 में बनारस के पास लमही गांव में हुआ था और उनकी मृत्यु सन 1936 में हुई थी। हिंदी साहित्य में उन्हें उपन्यास सम्राट तथा कलम का जादूगर कहा जाता है। इनका प्रसिद्ध उपन्यास है गोदान। कहानियों का विशाल संग्रह आठ भागों में मानसरोवर के नाम से प्रकाशित है, जिसमें लगभग 300 कहानियों का संकलन संकलन है। इनके पिता का नाम अजय राव था। अगर इनके मूल नाम की बात करें तो प्रेमचंद जी का मूल नाम धनपत राय श्रीवास्तव था। उर्दू साहित्य में munshi premchand जी को उर्दू साहित्य में munshi premchand जी को नवाब राय के नाम से जाना जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये टॉपिक। केशव के घर के ऊपर एक चिड़िया ने अंडे दिए थे। केशव और उसकी बहन श्यामा दोनों बड़े ध्यान से चिड़िया को वहां आते-जाते देखा करते थे। सवेरे दोनों आंखें मलते कार्निस के सामने पहुंच जाते। चिड़ा और चिड़िया दोनों को वहां बैठा पाते। उनको देखने में दोनों बच्चों को न मालूम क्या मजा आता था। दूध और जलेबी की भी सुध न रहती। दोनों के दिल में तरह-तरह के सवाल उठते थे। अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंग के होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, उनमें से किस तरह निकल आएंगे, बच्चों के पर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसे होगा। लेकिन इन बातों का जवाब देने वाला कोई नहीं था। न अम्मा को घर के काम धंधों से फुर्सत थी और ना ही बाबूजी को पढ़ने लिखने से। दोनों बच्चे आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे लिया करते थे। श्यामा कहती, क्यों भैया, बच्चे निकलकर फुर से उड़ जाएंगे ना? और केशव विद्वानों जैसा गर्व करते हुए कहता, नहीं री पगली, पहले पर निकलेंगे, बगैर परों के कैसे उड़ेंगे बेचारे। श्यामा फिर पूछती है, बच्चों को क्या खिलाएगी बेचारी? अब इस बार केशव का दिमाग थोड़ा सा घूम गया और उसको यह सवाल थोड़ा सा पेचीदा लगा और उसका जवाब वह कुछ नहीं दे सका। इस तरह तीन चार दिन और गुजर गए और दोनों बच्चों की जिज्ञासा दिन ब दिन बढ़ती गईं। अंडों को देखने के लिए भी अधीर हो उठे। उन्होंने अनुमान लगाया कि अब जरूर बच्चे निकल आए होंगे। अब उन्होंने सोचा जब बच्चे निकल आए होंगे तो उनके चारे का सवाल होगा। चारा मतलब वे खाएंगे क्या?
और चिड़िया बेचारी इतना दाना कहाँ से लाएगी कि सारे बच्चों का पेट भरे और गरीब बच्चे भूख के मारे चूं चूं करके मर जाएंगे। अब इसी मुसीबत का अंदाजा करके दोनों श्यामा और केशव घबरा उठे। अब दोनों ने फैसला किया कि कार्निस के ऊपर थोड़ा सा दाना रख दिया जाए। और श्यामा खुश होकर बोली, तब तो चिड़िया को चारे के लिए कहीं उड़कर न जाना पड़ेगा। इस पर केशव कहता है, तब क्यों जाएगी, हमने तो चारा उसकी घोंसले में रख दिया। तो श्यामा कहती, क्यों भैया, बच्चों को धूप भी लगती होगी ना? केशव का ध्यान इस तकलीफ की तरफ नहीं गया था। बोला, धूप तो जरूर लगती होगी, बेचारे प्यास के मारे तड़पते होंगे, ऊपर छाया भी तो नहीं है कोई। अब आखिर में दोनों ने, केशव और श्यामा ने मिलकर फैसला लिया कि घोंसले के ऊपर कपड़े की छत बना देनी चाहिए। पानी की प्याली और थोड़े से चावल रख देने का प्रस्ताव भी स्वीकृत हो गया। और दोनों बड़े बच्चे बच्चे बड़े चाव से काम करने लगे। श्यामा माँ की आंख बचाकर मटके से चावल निकाल लाई। केशव ने पत्थर की प्याली का तेल चुपके से जमीन पर गिरा दिया और उससे खूब साफ करके उसमें पानी भरा। मतलब भाई पानी, चिड़िया जो तेल की प्याली थी उसमें से तेल गिरा दिया, गिराने के बाद में उसको साफ करके उसमें पानी भर दिया। और वो पानी कहाँ रखा जाना था? वो चिड़िया के घोंसले के पास रखा जाना था। अब चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से है? अब भाई प्रश्न ये उठता है कि चांदनी किसे कहते हैं? भाई चांदनी का मतलब होता है जब हम धूप से बचने के लिए कुछ कपड़ा नुमा चीज़ ऊपर की तरफ बांधते हैं रस्सियों के सहारे से, उसको चांदनी कहते हैं। अरे भाई आप लोगों ने भी तो देखा होगा शादी विवाह समारोह में ऊपर छाया करने के लिए, हलवाई के ऊपर छाया करने के लिए एक जो कपड़ा बांधा जाता है, सामियाना बांधा जाता है, उसको ही चांदनी कहते हैं। फिर बगैर बगैर छड़ियों के कपड़ा ठहरेगा कैसे? अब भाई चांदनी का तो इंतजाम हो गया, अब चांदनी को लगाने के लिए कुछ छड़ी चाहिए, तो वो छड़ियाँ कहाँ से आएंगी? अगर छड़ियाँ आ भी गईं तो वो छड़ियाँ रुकेंगी कैसे? केशव बड़ी देर तक इसी उधेड़बुन में रहा। आखिरकार उसने यह मुश्किल भी हल कर दी। श्यामा से बोला, जाकर कूड़ा फेंकने वाली टोकरी उठा लाओ और अम्मा जी को मत दिखाना। श्यामा वह तो बीच से फटी हुई है, उसमें से धूप जाएगी। केशव ने झुंझला कर कहा, तो टोकरी ला तो सही, मैं उसका सुराग बंद करने की कोई हिकमत दिखा लूंगा। तो प्यारे बच्चों, हिकमत का अर्थ होता है तरीका। श्यामा दौड़कर टोकरी उठा लाई। केशव ने उसके सुराख में थोड़ा सा कागज ठूंस दिया। तब टोकरी को एक कोहनी से टिकाकर बोला, देख, ऐसे ही घोंसले पर उसकी आड़ कर दूंगा, फिर बता कैसे धूप आएगी। अब श्यामा सोचने लगी, भैया कितने चालाक हैं।
अब गर्मी के दिन थे। श्यामा के पिताजी यानी बाबूजी दफ्तर गए हुए थे और अम्मा दोनों बच्चों को कमरों में सुलाकर खुद सो गई थी। लेकिन बच्चों की आंखों में आज नींद नहीं थी। अम्मा जी को बहलाने के लिए दोनों दम रोके थे। आंखें बंद किए मौके का इंतजार कर रहे थे और ज्यों ही मालूम हुआ कि अम्मा जी अच्छी तरह से सो गईं, दोनों चुपके से उठे और बहुत धीरे से दरवाजे की सिटकनी खोलकर बाहर निकल आए। अंडों की हिफाजत की तैयारियां होने लगी। केशव कमरे से एक स्टूल उठा लाया, लेकिन अब उससे काम न चला तो नहाने की चौकी लाकर स्टूल के नीचे रखी और डरते डरते स्टूल पर चढ़ा। श्यामा दोनों हाथों से स्टूल पकड़े हुए थी। स्टूल चारों टांगे बराबर ना होने के कारण जिस तरफ ज़्यादा जवाब रहता था जरा सा हिल जाता और उस वक्त केशव को तकलीफ उठानी पड़ती थी, यह उसी का दिल जानता था। दोनों हाथों से कार्निस पकड़ लेता और श्यामा को दबी आवाज में कहता, अच्छी तरह पकड़ वरना उतर कर बहुत मारूंगा। मगर श्यामा बेचारी का दिल तो ऊपर था। बार बार उसका ध्यान उधर चला जाता और हाथ ढीले पड़ जाते। केशव ने ज्यों ही कार्निस पर हाथ रखा, दोनों चिड़ियां फुर्र से उड़ गईं। केशव ने देखा कार्निस पर थोड़े तिनके बिछे हुए हैं और उन पर तीन अंडे पड़े हैं। जैसे घोंसले उसने पेड़ों पर देखे थे वैसा कोई घोंसला नहीं था। श्यामा ने नीचे से पूछा, क्या बच्चे हैं भैया? केशव कहता है, तीन अंडे हैं, अभी बच्चे नहीं निकले। फिर श्यामा कहती है, जरा हमें भी दिखा दो भैया कितने बड़े हैं। केशव कहता है, दिखा दूंगा दिखा दूंगा, पहले जरा चिथड़े ले आओ। चिथड़े मतलब कपड़े के टुकड़े, उन्हें नीचे बिछा दूंगा, बेचारे अंडे तिनकों पर पड़े हैं। अब श्यामा दौड़कर अपनी पुरानी धोती फाड़ कर एक टुकड़ा लेकर आई। केशव ने झुककर कपड़ा ले लिया और उसकी कई तह कर कर एक गद्दी बनाई। उसे तिनकों पर बिछाकर तीनों अंडे धीरे से उस पर रख दिए। श्यामा ने फिर कहा, भैया हमको भी दिखा दो। केशव कहता है, दिखा दूंगा दिखा दूंगा, पहले जरा वह टोकरी तो दे, ऊपर छाया तो कर दूं। श्यामा ने टोकरी नीचे से थमा दी और बोली, अब तुम उतर आओ, मैं भी तो देखूं। केशव ने टोकरी की एक टहनी से टिक कर कहा, जा दाना और पानी ले आ, मैं उतर आऊं तो तुझे दिखा दूंगा। श्यामा प्याली और चावल भी लाई। केशव ने टोकरी की नीचे दोनों चीजें रख दी और आहिस्ता से उतर आया। श्यामा ने गिड़गिड़ा कर कहा, हमको भी चढ़ा दो भैया। केशव कहता, नहीं तू गिर पड़ेगी। श्यामा कहती, नहीं गिरूंगी भैया, तुम नीचे से पकड़े रहना। केशव कहता, ना भैया, तू कहीं गिर गिरा पड़ी तो अम्मा जी मेरी चटनी कर डालेंगी, कहेंगी कि तू नहीं चढ़ाया होगा, क्या करेगी देखकर। अब अंडे बड़े आराम से हैं, जब बच्चे निकलेंगे तो हम उनको पालेंगे। दोनों चिड़िया हर बार कार्निस पर आती और बगैर बैठे उड़ जाती। केशव ने सोचा, हम लोगों से डर के नहीं बैठती। स्टूल उठाकर कमरे में रखाया और चौकी जहाँ की तहाँ थी वहाँ रख दी।
श्यामा ने आंसू आंखों में आंसू भरकर कहा, तुमने मुझे नहीं दिखाया भैया, मैं अम्मा जी से कह दूंगी। केशव कहता है, अम्मा जी से कहेगी तो बहुत मारूंगा, कह देता हूँ, जो तुमने मुझे दिखाया क्यों नहीं? केशव कहता है, और अगर गिर पड़ती तो चार सर ना हो जाते? श्यामा कहती हो जाते तो हो जाते, देख लेना मैं कह दूंगी। इतने में कोठरी का दरवाज़ा खुला और माँ ने धूप से आंखों को बचाते हुए कहा, तुम दोनों बाहर कब निकल आए? मैंने कहा था ना कि दोपहर को ना निकलना। किसने किवाड़ खोला? किवाड़ केशव ने खोला था, लेकिन श्यामा ने माँ से यह बात नहीं की। उसे डर लगा कि भैया पिट जाएंगे। केशव दिल में कांप रहा था कहीं श्यामा कह ना दे, अंडे नहीं दिखाए थे इसलिए। इससे अब उसको श्यामा पर विश्वास नहीं था। श्यामा सिर्फ मोहब्बत के मारे चुप थी या कसूर में हिस्सेदार होने की वजह से इसका फैसला नहीं किया जा सकता। शायद दोनों ही बातें थी। माँ ने दोनों को डांट टपर कर फिर कमरे में बंद कर दिया और, और आप धीरे धीरे उन्हें पंखा झलने लगी। अभी सिर्फ दो ही बजे थे और बाहर तेज लू चल रही थी। अब दोनों बच्चों को नींद आ गई थी। चार बजे यकायक श्यामा की आंख खुली। किवाड़ खुले हुए थे। वह दौड़ी हुई कार्निस के पास आई और ऊपर की तरफ ताकने लगी। टोकरी का पता ना था। संयोग से उसकी नज़र नीचे गई और वह उल्टे पांव दौड़ती हुई कमरे में जाकर जोर से बोली, भैया भैया, अंडे तो नीचे पड़े हैं, लगता है बच्चे उड़ गए। केशव घबरा कर उठा और दौड़ा हुआ बाहर आया तो क्या देखता है कि तीनों अंडे नीचे टूटे पड़े हैं और उनमें से कोई चूने की सी चीज़ बाहर निकल आई है और प्याली की पानी एक तरफ टूटी पड़ी है। उसके चेहरे का रंग उड़ गया। सहमी हुई आंखों से जमीन की तरफ देखने लगा। श्यामा ने पूछा, बच्चे उड़ गए भैया? केशव ने करुण स्वर में कहा, अंडे तो फूट गए। श्यामा फिर पूछती है, और बच्चे कहाँ गए भैया? केशव कहता है, तेरे सर में देखती नहीं है, अंडों में से उजला उजला पानी निकल आया है, वही तो दो चार दिनों में बच्चे बन जाते। अब माँ ने हाथ में सोटी ली हुई पूछा, तुम दोनों वहां धूप में क्या कर रहे हो? सोटी मतलब कपड़ा कूटने वाली एक लकड़ी, उसको सोटी कहते हैं। श्यामा ने कहा, अम्मा जी चिड़िया के अंडे टूटे पड़े हैं। माँ ने आकर टूटे हुए अंडे को देखा और गुस्से से बोली, तुम लोगों ने जरूर अंडों को छुआ होगा। अब तो श्यामा को भैया पर जरा भी तरस न आया। उसी ने शायद अंडों को इस तरह रख दिया कि वह नीचे गिर पड़ी। इसकी उसे सजा मिलनी चाहिए। बोली, इन्होंने अंडों को छोड़ा था अम्मा जी। माँ जी ने केशव से पूछा, क्यों रे केशव, भीगी बिल्ली बनना खड़ा है, तू वहां कैसे पहुंचा? श्यामा कहता, चौक चौकी पर स्टूल रखकर चढ़े अम्मा जी। और केशव कहती, तू स्टूल थामे नहीं खड़ी थी? श्यामा कहती, तुम्ही ने तो कहा था। इस पर माँ बोलती, तू इतना बड़ा हुआ, तुझे अभी इतना भी नहीं मालूम कि छूने से चिड़ियों के अंडे गंदे हो जाते हैं, चिड़िया फिर उन्हें नहीं सीती। श्यामा ने डरते डरते पूछा, तो क्या भैया चिड़िया ने अंडे गिरा दिए हैं अम्मा जी?
माँ कहती है, और क्या करती, केशव के सर पर इसका पाप पड़ेगा, हाय तीन तीन जानें ले ली दुष्ट ने। केशव रोनी सूरत बनाकर बोला, मैंने तो सिर्फ अंडों को गद्दी पर रख दिया था अम्मा जी। अब इस बार माँ को हंसी आ गई, मगर केशव को कई दिनों तक अपनी गलती पर अफसोस होता रहा। अंडों की हिफाजत करने के जोग में उसने उसका सत्यानाश कर डाला। इसे याद कर वह कभी कभी रो पड़ता था। दोनों चिड़िया वहां फिर ना दिखाई दी। Composed by Premchand.